इस शहर में कुछ लोग एक ऐसा काम कर रहे हैं जो मुझे बढ़ा इंटरस्टिंग सा लगता है मैं जिस काम की बात कर रहा हूं वो काम ये औरत भी करती है वो रोज चार गाय और घास लेकर इस मंदर के पास आती है फ्रियां बैट कर वो लोगों को घास वीशती है क्योंकि गाय को पुवित्र और उसे गास खिलाना पुन्ने का काम बाना जाता है बहुत सारे लोग औरत से थोड़ा सा घास खरीते हैं और बाजू में खड़ी इन गायों को खिलाते है अब अगर आप घान से सोचें तो या औरत का काम एक बहतरी बिसनिस मॉडल है चारो गाय उसकी है घास भी उसका है और गायों को घास खिलाने की जिसमेदारी भी उसी की है लेकिन वो अपना काम दूसरों से करवा रही है और उपर से पैसे में कमा रही है इन गायों से मिलने वाले दूद से भी उसी का फायदा होता है तो बड़ी समझदारी से उसने अपनी जिम्मधारी को पैसे कमाने के एक तरीके में तबदील कर दिया है अब ऐसा भी नहीं कह सकते हैं कि वो लोगों को बीवकूप बिना रही है लोग घांस खरीद कर गायों को ख्यानी के लिए राजी हैं क्योंकि मुंबई जैसे महानगर में उने ये पुन्य का काम करने को मिल रहा है लोग पुन्य कमा कर खुश हैं और ये औरत कुछ पैसे कमा कर रहा है It's mutual benefit